अस्सलाम वालेकुम एवरीवन तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए आज एक बहुत अमेजिंग बहुत डिलीशियस रेसिपी जिसका नाम है Achari chicken. इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई में हमने डालना है हमारा यहाँ पे आधी कप तेल। तो आप तेल को ज़्यादा भी ले सकते हैं और कम भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधी कटोरी तेल लिया है। उसके अंदर मैंने डालूँगी यहाँ पे हमारी चार प्याज को मैंने इस तरीके से चॉप कर लिया था और इसके अंदर ऐड कर दिया है। और तेल को हमने अच्छे तरीके से गर्म कर लेना ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए और फिर इसके अंदर प्याज जो है वो ऐड करके इस तरीके से गोल्डन ब्राउन कर लेनी है। तो प्याज को एकदम भी गोल्डन ब्राउन हमने नहीं करना है और ज़्यादा हमने कच्चा भी नहीं रखना। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने वन एंड हाफ़ के जी चिकन लिया है, डेढ़ किलो चिकन लेकर के उसको मैंने अपनी कढ़ाई में ऐड कर दिया है। उसके अंदर डालूँगी मैं एक टेबल स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट और बस सारे सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम यहाँ पे लेंगे कुछ मसाले, जैसे कि एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर लिया, दो चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। तो बस इन सब चीज़ों को डाल करके अपने चिकन में अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए पकाएँगे ताकि जो मसाले हैं उनका सारा कच्चापन निकल जाए और एकदम बढ़िया तरीके से ही भुन जाए। तो यहाँ मैं डालूँगी हाफ़ टेबल स्पून मेथी दाना, हाफ़ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर और यहाँ पे हम डालेंगे आधा चम्मच सरसों और राई। यहाँ मैंने डाली आधा चम्मच कलौंजी और यहाँ पे आधा चम्मच डाली है मैंने यहाँ पे हमारी सौंफ। तो बस सारे मसाले डालने के बाद हम इसके डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, क्योंकि नमक का मैंने यहाँ पे एक टेबल स्पून डाला है। आप जितना चाहे अपने टेस्ट के मुताबिक उतना ऐड कर सकते हैं। तो बस अब यहाँ पे हमने सारे मसालों को मिक्स करके यहाँ मैंने एक कटोरी दही लिया है और दही को अच्छे तरीके से फेंट के मैंने इसके अंदर ऐड कर देना है और अच्छे तरीके से करेंगे इस सब चीज़ों को मिक्स। और ये Achari chicken आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है, क्योंकि मैंने अपने घर में जब बनाया था तो ये सबको बहुत पसंद आया। तो मैंने सोचा कि मैं आपको लोगों के साथ रेसिपी ज़रूर से शेयर करूँ ताकि आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कर सकें। तो बस हमने सारे मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है अपने चिकन में और थोड़ी देर के लिए हमने इसको ढक करके पकाना है ताकि चिकन अच्छे तरीके से अंदर तक से टेंडर हो जाए और मसाले भी भुन जाएँ। तो बस हमारा जो चिकन है वो अच्छे तरीके से गल रहा है। तो अब मैं इसके अंदर डालूँगी यहाँ पे हमारा दो टेबल स्पून अचार, जो कि बिरयानी का अचार होता है, हरी मिर्चों का आपने वो ही डाल देना है। तो मैंने वो ही ऐड किया है और फिर इसको ढक कर के पकाना है थोड़ी देर और। आप लोग देख सकते हैं इसका कलर कितना खूबसूरत लग रहा है और ये बहुत ही मज़े का लगता है खाने में। तो मुझे तो बहुत ही पसंद है Achari chicken. तो अब मैं इसके अंदर डालूँगी यहाँ पे हमारी कुछ चीज़ें, जो कि है यहाँ पर मैंने एक एक लिया शिमला मिर्च, उसको मैंने इस तरीके से चौकोर पीसों में काट लेना है। और यहाँ पर मैंने चार से पाँच हरी मिर्चें ली हैं, जिनको मैंने इस तरीके से बीच में से अपने काट लेना है और इसके अंदर ऐड कर देना है। ये खाने में बहुत ही अच्छी लगती हैं। जब पूरा चिकन बन जाए तो जब भी आप डाल सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल क्रिस्पी रहती हैं इनमें।
तो बस मैं इसको थोड़ी देर ढक के पकाऊंगी। अगर आपने इसके अंदर ग्रेवी चाहिए तो आप इसके अंदर पानी ऐड कर सकते हैं। और मैं इसको हाई फ्लेम पे करके थोड़ी देर भूनूंगी ताकि हमारा जो चिकन है वो बहुत ही मज़े का टेस्ट आए उसके अंदर। यहाँ पे मैंने हाफ़ कप पानी इसके अंदर ऐड किया है ताकि जो ग्रेवी है वो इसकी थोड़ी सी रनी हो जाए। अब मैं इसके अंदर लगाऊंगी तड़का। तो हमारा चिकन बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। मैंने एक पैन लिया है, तड़का पैन, उसके अंदर मैं ऐड करूँगी यहाँ पे हमारा दो टेबल स्पून ऑयल और यहाँ पे मैंने डालना है चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, उसके अंदर सूखी लाल मिर्ची डालनी है और बस चिकन के जो हमारा कढ़ाई है उसको हमने खोलना है और इसके अंदर तड़का लगा देना है। तो ये तड़का इसे बहुत ही अच्छा अचारी फ्लेवर आता है हमारे चिकन में। तो बस आप लोगों को देख सकते हैं बन करके हो चुका है बिल्कुल तैयार। इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें और शेयर करें अपनी फैमिली एंड फ्रेंड के साथ। तो ये Achari chicken आप होप करती हूँ आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। तो अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ एक नेक्स्ट अमेजिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।